तो हम लोग पढ़ेंगे आज 992022 tip number 1 पहला question आपके सामने कहता है समीकन इतने के मूलों की प्रगति के संबन्द में इन में से कौन सा कथन सब्सक्ते है प्यारे दोस्तों आपने पढ़ा होगा क्या कि B square minus का 4ac अगर बराबर है तो roots are equal अगर greater है 0 से तो real होंगे और less than 0 है तो imaginary होंगे फिर समझो B square minus 4ac अगर बराबर है तो equal roots होंगे greater है 0 से तो real होंगे और less than 0 से है तो imaginary होंगे यह equation का comparison हम लोग कर लेंगे तो जब comparison करेंगे AX square plus BX plus C से आप देखो कि B का मान 9 है 9 का square 81 होगा minus का 4 into 2 into 15 15,120 यानि यह less than 0 आएगा यानि एक negative value आ रही है और अगर negative value आ रही है तो इसका answer क्या होगा तो दोनों मूल कालपनिक होंगे या आवास्तविक होंगे बोट the roots are imaginary और non-real क्यों क्यों क्योंकि less than 0 है तो इसलिए अब सर ये सब चीजे कहां सीखनी होती है क्योंकि एक स्रीधरा चार जी का formula होता है minus का B plus minus under root B square minus 4 is upon 2A और under root में B square minus 4 is ये negative आ जाता है तो imaginary roots होते हैं इसलिए ये सारी कहानी होती है उमीद है मेरी बात मेरे सब्द सभी मासूम बच्चों को clear हो गए होंगे सभी बोलो हा सर क्लियर हैं अब जैसे ये question है इस question को observation से करेंगे एक start दे रहे हैं सिर्फ observation से अगर solve करों को तो समय वर्वाद होगा कहता है तीनों संस्थाओं को मिला कर किस verse सरवाधिक अभ्यारती सफल हुए और यहां जो data है यह सफल अभ्यारती कहा है अब कौन सा verse आप एक बात को देखो options में जाओ second year, fifth year, sixth year, first year यानि first year लिया गया है, second year लिया गया है, fifth year लिया गया है और sixth year लिया गया है बस बाकी पे नजर डालनी ही नहीं है अब यहां पर देखो six, four, five, six, four, five यहां पर भी देखो six, four, five, six, four, five यह five, three, four है यहां four, two, five है यानि इससे बड़े यह हो गए फिर इसमें नजर डाली यह छेसो चोटेस, छेसो पैतालिस, छेसो पैतालिस, पांट चोटेस यह तीनों छोटे हैं उनके एसाब से तो भी इन सबका चाचा जी यह है और वर्स पांट तो आप देखी रहे हो बिलकुल छोटा है इन कंपैर्जन आप दिस वन तो सबके चाचा जी वर्स six हो गए यानि दर राइट आंसर आप दिस वन six year आएगा six year आएगा उमीद है मेरी बात मेरे सब्द सभी को समझ में आए होंगे एक बैतरीन सुन्दर कोशन है मेरे प्यारे दोस्तों खुसी मिलेगी एक बच्चा केरा पचास में 48 आए हैं और 152 ठीक है लंका पती रावन बहुत अच्छी बात है अच्छे से पढ़िए ठीक है चाले कोशन नमबर 3 केरा निम लिखित का मान ग्याद कीजिए अब निम लिखित का मान तो इसको सॉल्व करना आना चाहिए कि अपनी टेक्निक बहुत है जब यह डिफिकल्ड कोशन हो जैसे 3-4-5 से हम लोग सॉल्व करते हम आपको सिखा देंगे यूद 2014 में बहुत पढ़ाया ह है अभी इसमें दिखा देंगे पहले आप इसकी कौनसेप्ट को जानो का सिंपल कुश्यन है भाई सिक एक को क्या बोल सकते हो यह ऊंपर सिंपल में में समझना है मिरे दूस्ट अब एक बात को समझो ये value और इस value का भरत मिलाफ हो जाएगा यानि 1-cos square को हम लोग sin square बोलेंगे तो ओपर sin square हो गया और नीचे क्या है cos A sin A sin A से sin A कट गया यानि 10 A answer आ गया इस question का answer 10 A आएगा ये एक simple subtle question है प्याए दूस्तों और आपको आना चाहिए लेकिन जब इसी pattern का question difficult होता है हम solve करने में आसमर्थ होते है उस case में हमारा ब्रह्मास्त market में आता है निकल कर क्या 3, 4, 5 ये triplets होता है पाइथागोरस theorem को follow करता है बस इसके माध्यम से भी हम इस question को निप्टा सकते हैं कैसे से के का मान होगा पांच बटा चार अरे बोलो हाँ कॉसे का मान होगा तीन चार बटा पांच उस रे आधार बटा कन कॉसे की का मान होगा पांच बटा तीन कण बटा अधार कण बटा लब और कॉट एक आमान चार बटा तीन इसको calculate कर दो ज्यादा टैम नहीं लगता है जो आप सो बड़ा रहा हुआ टैम लगता है कुछ नहीं देखो पांच या नो नो बटा तीन तो ये तो की नहीं हो गया ये एक बटा पांच हो गया और ये पांच बटा चार हो गया कि कट गया अब देखो तीन बटा चार आया कि तीन बटा चार को ही समाज 10 के नाम से जानता है कैसा लगा तो आंसर आ गया लेकिन आपको कब ये तरीका लगाना है इसके लिए अभ्यास की जुरत होती है जैसा question वैसे options तब आप इस तरीके को लगाओगे math आती हो ना आती हो geometry आंसर आपका सही आ जाएगा याद रहे जो आंसर आएगा वो राइटी होता है हंड्रेट परसेंट वाला सिष्टेम है इसमें इसमें यह नहीं कि ए बराबर 30-45 और 60 पूर्ट करो तो उसमें confusion रहता है कि option में फिर चारों में चेक करना पड़ता है लेकिन इसमें जो आ गया सो वही आंसर है उमीद है मेरी बात मेरे सब्द सभी मासूम बच्चे समझ गए होंगे अरे बोलो मेरे भाई पुस्पा राच क्लियर है चाली कोशन नमबर 3 के बाद कोशन नमबर 4 कि दो गोलों का आयतन इतना उनके प्रश्टी छेत्रपलों का अनपात क्या होगा 36-25 आंसर सर कैसे देखो बड़े प्यार से देखो गोलों की त्रिजाओं को अगर R1 और R2 माना तो ये त्रिजा का खेला चलता है अगर हम इनका स्क्वायर कर देंगे त्रिजाओं का तो एक तरीके से जो रेश्यो होता है वो इसके टोटल सर्फिस या कर्व सर्फिस का चलता है और अगर मैं इनका cube कर दूँगा तो ये item का खेला चालू हो जाता है किसका item का खेला यानि volume का अब देखा जाए item दिया गया है तो ये cubic है देखो 6 की power 3, 5 की power 3 और हमसे prestige छेत्रफल यानि total surface area यानि surface area के बारे में तो सीधी सी बात है surface area square pattern में चलेगा area square में 6 का square और 5 का square 36.25 is the right answer secondo का question अब ये एक प्यारा question आ गया प्यारे दूस्तों जी है इस question को सीखो और 3 star इसलिए क्योंकि patience से solve होगा कहता है pipe ये एक हौज को 6 गंटे में भर सकता है बहुत अच्छी बात है pipe B उस हौज को 30 गंटे में बढ़ सकता है बहुत उंदा दोनों pipe चालू किये गए थे लेकिन हौज तली में एक रिसा हो था इसलिए हौज को भरने में 30 मिनट अधिक समय लगता है यानि A, B, C तीनों pipe चालू किये गए लेकिन जो actual समय था तो actual समय तो इससे निकलेगा न LCM 30 लिया पांच यहां या एक यानि यह 6 से भाग दे दोगे तो 30 बटा 6 यानि 5 गंटे का समय लगना था लेकिन प्यारे दोस्तों उसके तली में एक रिसाओ था रिसाओ के कारक 30 मिनट अधिक यानि 5.5 गंटे लग रहे हैं जब 3,5 मिलकर काम कर रहे हैं यानि 11 बटा दू पस यह बात जिसको समझ में आ गई हो तभी मैं कोशन को आगे बढ़ाऊंगा एक बार फिर समझो मैं कोई काम करता हूँ 6 गंटे में आप काम करते हो 30 30 घंटे में मोटा मोटो तो हम लोग्हों ने अपना अपना दोनों का सौदा तै कर लिया तो हमने देखा कि 5 घंटे में काम हो जाना चाहिए लेकिन मालूम चला कि एक काम बगाड ने वाला भी था जिसके बारे में INFORMATION नहीं थी तो हमने देखा उसको भी, उसके साथ सामिल है, तो काम आधा घंटा एक्स्ट्रा लग रहा है, दो लोग कर रहे हैं, एक बिगार रहा है, ये मुद्धा हुआ, समझे की नहीं समझे, तो पहले actual तो होना था 5 घंटे में, पर बिगारने वाले के बारे में information नहीं थी, तब भी लोगों ने काम कर दिया, साड़े 5 घंटे में, तीनों लोगों ने मिलकर, क्या मेरी बात समझ पर आए, अब देखो थोड़ा सा खेलना है, ज़्यादा नहीं, यहीं पेसिन से इसी को ही total work समझे, तर क्यों LCM लोग, अरे सब ठीक है, आपने basic हम से पढ़ा है, तो बताया है यहादा, LCM कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, आपकी process सही होने चीए, अब मैं इसको 11 बटा 2 से भाग देता हूँ, तो 60 बटा 11 आ जाएगा, कितना 60 बटा 11, यानि तीनों मिलकर, तीनों की छमता 60 बटा 11, लेकिन A की छमता 5 है, B की छमता 1 है, तो C की छमता निकालनी है, तो 60 बटा 11 में से, 6 कम कर दो, यानि माइनस का 6 बटा 11 चमता होगी, किस की, C की, किती होगी, माइनस का 6 बटा 11 चमता, अब C की जब माइनस 6 बटा 11 चमता है, और काम कराना है उसको ये 30, पूरा का पूरा, तो 30 अपॉन, माइनस का 6 बटा 11, 11 से, देखो, नसे बाजी 6 से ये 5 बार में गया और इसमें गुणा कर दोगे तो 55 माइनस का माइनस साइन ये सो करता है कि टंकी को खाली कर रहा है कितने घंटे में 55 घंटे में कैसा लगा मेरे दोस्त इसलिए कह रहे है गुरुप D के कोशनों को सीखना है और आपको बेनिफिट होगा ये बात याद रखना अगर किसी कोशन में अच्छा एक बच्चा के रहा ग्यारा बटा दो कहां से आया अरे मेरे द्योता नसे बाजो का पूरा सुर्वास एक दूई बार बताया हमने कि हम दोनों मिलकर काम कर रहे हैं 6 और 30 30 आया 6 से भाग दिया तो 5 घंटे में हम दोनों मिलकर का कर लेंगे लेकिन एक थो बिगारने वाला भी था जिसके बारे में मालूम चला तो कह रहा इसलिए होज को भरने में 30 मिनट अधीक लगे यानि लगने थे पांच घंटे अब 30 मिनट अधीक 30 मिनट को आधा गंटा बोलत है पांस सही एक बटा दो तो उसको 11 बटा दो बोलत है का चुछ समझे के नहीं समझे है तो को प्रॉपर लेक्चर को देखा गुरू बीच में आते हो वाई इसकोला वरी तीसरी बार बताना पड़ गया एक क्लास की विद्यारती द्वारा गडित में प्राप्त ओसत अंग 70 है लड़कों द्वारा प्राप्त ओसत अंग है तो लड़कों द्वारा प्राप्त ओसत अंग आपको बेसिक से करोगे बहुत फास्ट हो जाएगा पहले समझे एक क्लास के विद्यारतियों के गड़ित में औस अंग 70 है यानि पूरी क्लास के ओवरॉल 70 एन एवरेज में यहां हम से कहता है लड़कों द्वारा प्राप औस तंग लड़कियों द्वारा प्राप्त से 20% अधीक है तो को 20% का मतलब होता है एक बटा पांच यानि लड़कियों के अगर पांच आ रहे हैं यानि 5X तो लड़कों के 6X आएंगे या तो यह समझे जो 100X 120 तो रेशियो 6 इस टू 5 होगा यहां मैं वैलू ले रहा हूं सर वैलू के ले रहा हूं क्योंकि आगे चलके लड़कों के लड़कियों की संख्या का भी रेशियो 3 to 2 दिया गया तो हमें यहां X पे डिपेंडेंट होना पड़ेगा अब समझो कैसे करेंगे बेसिक बिल्कुल बेसिक छत्रिक 18 गुणा भाई यह तो यह क्वांटिटी औ इस और यह एवरेज है घुणा कर दो शत्रिक 18 गुणा दूना 10 गुणा यह तो नहीं हो ते उन्था और तो 28 गुणा लड़कियों द्वारा प्राप्त ओसत तक वह तो पांच एक्स है तो X बराबर साड़े 300 बटा 28 ऐसे और 5 का गुणा और कर लो क्योंकि 5 है तो 14 से ये कटत हैं कि 14 दूनी 28 और 14 25 होता है तो 25 पंजा 125 बटा 2 साड़े 62 आ जाएगा यानि जो गल्स का आउसत होगा वो 62.5 आएगा और ऐसे ही करोगे तो ही सही होगा अन्था खीला हो जाएगा समझ में आया कि नहीं आया छोटी छोटी चीजों को हमें सीखना है और आगे बढ़ना है और सेसन पसंद आया तो लाइक तो करना है बच्चा आमेशा यही पूस्ता रहता है रेलवे का क्योंकि खोया हुआ है ठीक है खोया हुआ है अरे मेरे दियोता यह रेलवे के पेपर करा रहे हैं प्रीवियस यहां प्रैक्टिस हो रही है ऐसे ऐसे कोशन आये हुए है मेरे दियोता ठीक है कुछ भी हो सकता है अब जैसे ये कोशन है अब ये कोशन रेल्वे का बच्चा देखकर ही छोड़ देगा पर गुरूप डी में आया हुआ है गुरूप डी समझी रहा हूँ कहता है भाईया एक प्रतियोगी परिच्छा में प्रतेग सही उत्तर के तीन अंग है और प्रतेग गलत उत्तर के एक अंग काटा जाता है देखरो सिंदू ने इस परिच्छा में असी अंग प्राप्त किये देखो तीन अंग मिलते है माना इसने एकस कोशन सही किये और एक अंग काट देता है माना वाई कोशन उसने गलत किये तो X question सही तो X गुड़े 3 और Y question wrong तो Y गुड़े 1 1 नहीं minus 1 क्योंगि कट रहा है उसको 80 अंक मिले यदि प्रतेख सही उत्तर पे 4 तो अगर X C question थे अब प्रतेख सही उत्तर पे 4 अंक मिलना है और प्रतेख गलत उत्तर पे 2 अंक काट ले रहा है तो Y question गलत किये पर प्रतेख बोला गया तो 2y और ऐसा करने से उसे 90 अंक मिले अब हमसे या करें यदि सिंदू ने सभी प्रश्णों के उत्तर दिये तो परिच्छा में प्रश्णों की संख्या क्या होगे मेरे देशवासी हो प्रश्णों की संख्या तो x प्लस y होगी ना x प्लस y यानि हमें x, y दोनों निकालने पड़ेंगे और बस ये equation solve कर लो महबबस से कोई डरनिक जोगत नहीं दो का गुणा कर लो घटा दो तो ये 6x में 4 है इस गया तो 2x आया 160 में से 90 गया 160 में से 90 गया सत्तर आया यानि x बराबर 35 पहली में equation में रख देता हूँ पहली में रखता तो 35 ते आये 105 माइनस y बराबर 80 तो y बराबर 25 हो गया तो 25 रॉंग है राइट 35 है और 35 पचीस 60 होता है 60 is the right answer of this one ऐसा question जब आता है पेपर में रेलवे का बच्चा घबरा जाता है क्योंकि वो चार लाइन पढ़ना ही नहीं चाहता और teacher भी उसको पढ़ाना नहीं चाहता ठीक है ये भी है ना तो इन सेटों को लगाने से बहुत benefit है समझ में आया की नहीं आया और patience के साथ solve करूगे तबी वैसे तो ये question mixed allegation से बनता है मुकेश जी लेकिन mixed allegation से उसमें ये double condition नहीं होती है उसमें क्या होता है कि इतना questions किया मनलब इतने का paper है इतने अंग आये सही के तीन है wrong मलब सही अंग में तीन मिलते है गलत में एक कट जाता है overall उसका ये होता है कि समद्गे ना लेकिन यहाँ पर दूइबार condition दे दिया अब दूइबार mixture allegation कहां से लगाओगे तो information भी तो होनी चाहिए तो मैं paper का presence of mind की बात कर रहा हूं ये बात हमेशा या दखना ठीक है देको हर question का कोई ही ना कोई shortcut होता ही होता है अगर आप कीमती समय लगाएंगे लेकिन question में जब बदलाओ होता है तो हमारा traditional तरीका ही भैतर बताओ दो equation नहीं स्वाल कर पा रहे हो क्या बताइए है कि सीखो मेरे भाई इन्ही सब चीजों को भावनाओं में मत बहो यदि चकवर्ती ब्याज पर निवेसित एक निश्चित रासी छे वर्स में स्वयम की दुगनी हो जाती है एर आप ब्याज की गरना वार्सिक दार पर समान ब्याज दर पर ये रासी कितने वर्स में स्वयम की आठ गुनी हो जाती है समझो पी रुपया लगाया तूपी हो गया कितने साल में छे वर्स में क्योंकि दुगना फिर छे साल लगाओगे तो चार गुना हो जाएगा और फिर छे साल लगाओगे आठ गुना हो जाएगा और हमसे यही चाहता है कि भाईया आठ गुनी हो जाए छे साल में दुगनी और आठ साल में कितना गुना गुना कितने साल में ये बोला गया तो मेरे दोस्ट छत्रिक 18 साल आंसर बहुत सा बच्चा तो इसको ओरल कर लेता है कैसे कि सर 1 का 2 हो रहा है ये 6 वर्स में हो रहा है और सर हमें 1 का 8 करना तो पावर जो ये 3 है न सीधे यहां गुना कर लेता है चत्रिक 18 इस दा राइट आंसर समझ में आया कि नहीं आया बोलो हाँ कोई ऐसा बच्चा जिसको यह कोशन नहीं आता है इन्हीं सब चीजों को हमें सीखना है कि एक बच्चा कर रहा है कि कुछ भी होता है आज कल जो पेपर के लेबल है जो मैं सेट देख रहा हूं जो मैं देख रहा हूं कोई भरोसा ने कौन से लेबल का पेपर आ जाए यूपी पुलिस कॉंस्टेबल से ही समझ में मुझे आगया मैं लेटेस्ट क्यों करा रहा हूं इस व liकुत में 올 प इसलिए करा रहा हूं कि मैं भी अपडेट हो जाओं लेटेस्ट वर्जन को देखते हुए कुछ भी हो सकता कोई सेट बिल्कुल हलुआ है और किसी सेट में ऐसा कि हवा भी नहीं आ रही है अब यह डिपेंड करता है किस्मत कौन सी है पेपर में हाँ डसने वाले आ रहे हैं कि आसान वाले आ रहे हैं संक्या 36 चोवन बातर 96 का एलसियम क्या होगा अब देखो एक जुझारू बच्चा इसका एलसियम लेने लग गया आठ एलसियम निकालेंगे फला टीचर कुछ नहीं मेरे बाइस नौका मल्टपिल तो होना ही चाहिए क्य इस दा राइट आंसर भले यह एलसियम सही हो या गलत उससे मतलब नहीं है यह नौका मल्टपिल एकलोता एक ही है यही आंसर होगा समझ में आया अब मुद्दा आता है कि सर्जी निकालना भी सिखाया करो मतलब डारेट क्यों मरवा देते हो निकालना भी सीको यूद दोज आई वैल्यू उठाली 96 बड़े प्यार से 96 पतिस यानि दो की पावर पांच गुड़े तीन होता है अब इसके अंदर भर भर के दो हैं सबके दो निकल जाओ सबके दो निकल जाओ किसके अंदर भर भर के हैं तो यहां से सिब नौ और तीन से भाग दिए तीन ही आएगा मल समत गिरोगे और इसके भी निकल जाओ 9 तीन आएगा यहां पर भी क्योंकि 24 चौका 96 इसमें भर भर के तीन है इसमें 9 आजाएगा और यहां से 9 यानि 96 गुड़े 9 नचोक को 54 हासिल 81-5-86 864 LCM होगा लेकिन इसके लिए आपको दिमाग लगाना पड़ेगा दिमाग क्या एक बार फिर से समझो सबसे बड़े को हमने बाहर निकाला अब देखा 36 तो इससे देखा जाए तो एक तरीके से इससे इससे बात करो में इससे एक तरीके से इससे 12 बन जाता है वै तीन चोका बारा 36 तीन बार में फिर भगल में गये 54 इससे 6 बन पाएगा तीन और दो 6 तो यहाँ पर 9 बचा यहाँ बहत्तर तो इससे क्या बन पाएगा 24 क्योंकि इस दो की पावर 38 24 24 से यह चला गया तीन बार में 393 का LCM 9 होता है तो 96 में 9 का गुणा करो होगे 864 आएगा क्या मेरी बात यह समास सीख पा रहा है अरे बोलो मेरे द्योताओं चलिए चन्दन जी सीखो मगर प्यार से एक चत्रबुझे ABCD में यदि कोण B और D का योग पल इतना है जबकि A और C का अनपाद इतना है तो C का माप क्या होगा देखो मेरी बात को समझो कैसा भी करके चत्रबुझ बना लिया कैसा भी जो आपकी स्रद्दाओं अब कोशन को पढ़ लो के रहां B और D का तो भाई नामकरण में कर देता हूं A B C D तो कहरा है B और D इन दोनों का योग देड़ सो है तो बाकी का रेशियो तो अब डाइग्राम की जुरत नहीं दी सिर्फ समझाने के लिए एक बात समझे चत्रबुझ के चारों कोडों का योग कित्ता होता है तो सर जी 360 होता है उसमें से देड़ सो कम कर दोगे तो 210 आएग सबी बोलो हां चार और तीन के रेशियो में यही 210 बटेगा और यह ए है और यह सी है तो चार तीन साथ साथ बराबर 210 एक बराबर 30 के तो हम से सी पूछा गया तो तीन गुड़े 30 90 इस दा राइट आंसर ठोको लाइक बोलो हां सिम्पल सरल सोलूशन आपके सामने चाले आगे बढ़ेंगे तीन संख्याओ का अनपाद इतना है LCM इतना तो SCF कितना बड़ा सिम्पल है यह 4X 5X और 7X इसका LCM निकालो तो 20 सत्य 140X इसका LCM हो जाएगा जो कि 5600 140 से भाग दोगे X जो कि सभी में कॉमन है तो वही इसका SCF होगा 40 कहता है हम से दी गई आकरती L और M हमारे क्या है पैलल है पी एक त्रियक रेखा है और बाकी एंगल 1 और 2 इन दोनों का जो रेशियो बोला है वो 4X to 11 बोला है तो हम जानते हैं यह स्ट्रेट लाइन है यह स्ट्रेट लाइन है तो इन दोनों का योग यानि 15 180 डिगरी के बराबर होगा तो 12 का गुणा हो जाएगा यानि 12 चोक 48 और 12 गुड़े 11 एक सो बत्तिस होता है यानि एंगल 1 हमारा 48 डिगरी होगा और एंगल 2 हमारा 132 डिगरी होगा फिर हमसे कहता है साथ और आठ बताओ अब आपको मेहनत नहीं करनी है बस यही ध्यान देना है साथ और आठ के बारे में हमसे चर्चा करना चाहता है तो एक चीज समझो एंगल 2 यह है इसका वर्ट कली अपोजिट एंगल यह होगा चाहर और यह चाहर है तो यह कॉर्सपॉंडिंग से यह भी मलब दो चाहर के बराबर चाहर आठ के बराबर तो दो एंगल 132 है तो आठ एक सो बतिश डिगरी हो जाएगा फिर से समझो फिर से एंगल एक का वर्ट कली अपोजिट एंगल सीर्षा विमुक तीन है और संगत कोण से यह तीन है तो यह साथ तीन बराबर साथ के यानि एक बराबर तीन तीन बराबर साथ यानि यह वाला 48 डिगरी आ जाएगा यहां 132 लिखा है वो आपको हो सकता है कि क्या दिख रहा हो 130 दिख रहा हो लिखा था 32 समझ गया ना लिखा था 32 राइट आंसर ओफ दिस वन 132 जिगरी और 48 डिगरी सभी मुस्कुराना और बोलना हां सर किलियर है कोई आपती चालिए तो उमीद है मेरी बात सीख गए होगे एक मासूम सा बच्छा लेखता है सर यूटूब पे पुराने वीडियो प्राइविट क्यों कर दिए अरे अभी तो यह जो सेट पड़ा रहे है 99 जिस दिन खतम हो जाएंगे उसके इनको भी प्राइविट कर दे एक व्यक्ति अपने घर से 5 kmph की चाल से कार्याले जाता है और उसी मार्क से 20 kmph चाल से अपने वापस आता है यात्रा के दौरान आउसत चाल क्या होगी अब यह तो टेडिशनल कोशन है सभी को मालूम है क्या कि एवरेज स्पीड बराबर होता है 2xy अपॉन एक्स प्लस वा लिके तो प्यारे दोस्तों दो ऐसे 5 ऐसे 20 ऐसे और दोनों का योग करेंगे तो 5 यह 25 हो जाएगा अब काट पीट लो महबबस से 5 से 25 पांच बार में गया यह 40 हो गया 5 से भाग दिया तो 8 kmph आंसर सरल कोशन यानि कोशन नमबर 13 का जो आंसर होगा वो 8 kmph होगा अब यह तो बस पेसेंस जिसके अंदर पेसेंस है दसंबलों के बाद 4 डिजिट 4, 3, 7, 8 यानि एक तरीके से 10 की पावर माइनस 8 आ गया और यहां 10 की पावर 6 है इन दोनों का जब मिलाप हुआ तो 10 की पावर माइनस 2 औ और इसी को एक बटा सो बुला जाता है किसी को कोई आपति कोशन नमबर 14 में नहीं अब थोड़ा सा फास्ट हो जाएंगे कहते हैं निम लिखित का मान ग्याद करो तो आप देखो 36 का स्क्वेर में 9 का स्क्वेर तो नचो को 36 तो नचो को 36 तो यहां 2 का स्क्वेर आ जाएग प्लस चार का स्क्वेर अब सर दो का एक मिनट सोरी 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 नचो कुछ 36 तो यानि 4 का स्क्वेर क्योंकि स्क्वेर तो स्क्वेर में और 4 का स्क्वेर है यह सोला दूनी 32 इस दा राइट आंसर अब ये कोशन यूपी पुलिस कॉंस्टेबल में भी आया दो वेक्तियों की वर्तमान आयू का अनप आयू 46 वर्स और 60 वर्स है टेक्निक देखना कहरा एन वर्स के बाद उनकी आयू का रेशियो 4 इस्टू 5 हो जाएगा 4 और 5 हो जाएगा अब देखा ये जाए मेरे प्यारे दोस्तों इनका अंतर कितना साल है 14 साल है बोलो हाँ तो याद रहे जिन्दगी के बाद भी और जिन्दगी के साथ भी 14 साल का ही अंतर होना चाहिए कितने का 14 साल का ही अंतर ये बात अच्छे से याद है भाई मैं आपसे 14 साल चोटा हूँ तो हमेशा चोटा रहूंगा चाहें एन वर्सों के बाद भी देख लोगे तो भी चोटा रहूंगा यानि मेरे दोस इसका अंतर तो एक है यानि 14 का गुणा करो अंतर बराबर अब ये मोदी जी 56 साल के हो गए समझे ना ये 46 ये 56 तो कितने सालों के बाद ये मैटर आया 10 सालों के बाद 10 is the right answer दोस्तों जब एक्जाम में ये question आएगा बड़े patience के साथ solve करना है solution को आप समझे कहता है A और B दोनों के आउसत निवेसों का योग और B और C के आउसत के निवेसों के योग का कितना परसेंट है यानि देखा ये जाए A प्लस B बाई 2 ऐसे ऐसे ही B प्लस C बाई 2 इंटू 100 ये 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा इसको जोडते समय सावधानी रखना 3 0 ऐसे आएंगे अब 10 4 14 14 और 14 17 31 तीन हासिल साथ 3 10 10 10 दूना 20 और 6 26 इसको जोड़िए 3 0 ऐसे ही आजाएंगे 6 4 10 और 13 23 दो हासिल 8 2 10 4 14 5 19 19 10 29 तीन जीरो ऐसे ही आजाएंगे 20 25 25 दो हासिल 10 4 14 दो 16 और 16 13 29 अब पहले हमें A और B के डेटा को जोड़ना है तो इसको जोड़ेंगे 4 ऐसे हो जाएगा 5 और ये 5 हो जाएगा किमिलरली 29 दूना 58 ऐसे हो जाएगा और 8 000 ऐसे इंटू 100 बड़े प्यार से भाग दीजिए इमानदारी के साथ तर कैसे दिते हैं ध्यान दो 554 00 अंदर जाएगा 5 8 8 ऐसे नौ बार में गटाओगी तो ये 8 आजाएगा 13 में से 9 गया 4 आजाएगा और ये अब यहाँ देखो अगर मैं 4 का गुणा करता हूँ तो 5 चुका 20 यानि इसके नेरेश्ट वैल्यू आ जाएगी तो 94.something यानि D is the right answer of this one उमीद है ये question सबको समझ में आया होगा बोलो हाँ नेक्स्ट कोश्चन कहता है वहिया इसकी मादिका ग्यात करो अब मादिका ग्यात करना है प्याए दोस्तों तो सबसे पहले इसे ascending order बढ़ते हुए क्रम में लिखना है सबसे पहले आयेगा चार लेकिन ये चार दो बार है तो चार ऐसे फिर छे आएगा बिलकुल ध्यान से ही फिर उसके बाद सात आएगा फिर आठ आठ दो बार आजाएगा आठ आठ दो बार आ जाएगा फिर प्यार दोस्तों आएगा कितना 9 आ जाएगा फिर 11 आ जाएगा फिर 12 आ जाएगा और फिर 14 आ जाएगा ये वैलू हमारे सामने आ गई अब हमें निकालना है मादिका तो यहां से इसे मैंने 4 काटे तो यहां से भी 4 काटो और इन दोनों के योग का आधा ही हमारी माद्धिका हो जाएगा यानि 18 का आंसर 8 आएगा 19 नमबर बन्या कोशन है पेसें से एक दुकंदार अपने अंकित मूल पे 4% छूट देता है यही किसी वस्तु का क्रेमूल इतना है और 10% लाप राप करता है उसका अंकित मूल यात करो प्यारे दोस्तों हम दो चीजों को जानते थे cp और mp पे जब कोशन होता है तो हम लोग यहां direct खेलते है cp और mp में यह क्या 100 माइने डिसकाउंट ऐसे और 100 प्लस प्रॉफिट ऐसे इस टाइप से बिलकुल माइन्ड में रटा होना चाहिए अब कोशन में देखते हैं कि पहली 4% छोट है तो 100 में 4 गया तो यह 96 आया और फिर हमसे कह रहा है 10% लाव है तो 100 में जोड़ दोगे तो 110 आया अब इसके बाद चाहो तो ratio में settlement कर लो इनका भाई यह 48 हो गया और यह 55 हो गया इस टाइप से हाँ कर लो थोड़ा settlement 48 और पचपर अब हमसे कहता है कि प्रभू इसका क्रेमूल 120 है तो अंकित मूल बताओ MRP 48 बराबर 120 के तो इसका ज़स्ट धाई गुना होता है तो इसका धाई गुना answer आएगा बस इतनी calculation है पच्चिस पच्चा एक सो पच्चिस बारा हासे फिर एक सो पच्चिस ऐसे तो 137.5 137.5 is the right answer of this one और याद रहे इस pattern के question exam में आने ही है समझ में आया चलो अक्षे मेरे भाई मड़ीपूर से देख रहो ठीक है क्लियर है 19 नंबर में कोई doubt और ये pattern का question आप विश्वास मानू latest जो भी exam हो रहा है CHSL आपका UP police या क्या गहते हैं CGL में इस pattern का question आया ही आया है ये याद रखना ठीक है very very important question कहता है इसका third proportional ये तो अब सदा बार हो गया है हर दगे आ रहा है third proportional बताओ थोड़ा concept समझो जैसे A is to B double is to मुलाब A is to B फिर B is to C A is to B और B is to C C को हम लोग बोलते हैं third proportional क्या बोलते हैं C को हम लोग third proportional बोलते हैं ये बात अच्छे से याद रखना अब करना क्या होता है इन दोनों का into इन दोनों के into के बराबर होता है यानि B square is equal to A C के तो C होता है third proportional यानि B square upon A ये आपको direct याद होना चाहिए तो अगर third proportional बोला है तो यहाँ पर 1.2 का square कर लेंगे और divide by 3.6 से भाग दे देंगे कहते हैं प्यारे दोस्तों इससे ये 3 बार में गया और इससे ये 0.4 बार में गया यानि right answer C हो जाएगा 0.4 इसका सही answer समझ गये होंगे कहता है हम से ए और ब की वर्तमान आयू का योग तीस वर्स है पांच वर्स बाद उनकी आयू का अनपाद three is to two होगा कितने साल बात पांच साल बात देखरो तो पांच साल बाद उनकी आयू का अनपाद क्या होगा त्री three is to two होगा ये पांच साल के बाद है और वर्तमान में इनकी आयू का योग क्या है तीस वर्स है अच्छा वर्तमान में इन दोनों का आयू तीस वर्स है और पांच पांच दोनों का जुड़ जाएगा तो पांच दूना दस जुड़ जाएगा तो ये तो पहले तो एक ही 5 साल पहले क्या आई हो 3 बुड़े 8 यानी 2014 साल है और 5 साल पहले यानी 19 वरस का था वर्तमान में समझे ना वरतमान में 19 वरस का था अर 5 साल के बाद 24 साल का हो जाएगा है रहेना आसान कोशन ठीक है बिल्कुल प्रॉपर वे में इस पैटरिंग के कोशन आपको पढ़ाए गए हैं ठीक है बिल्कुल अब एक बच्चा के रहा कॉंसेट ले यूद 2024 पढ़ो ना मुझसे अब यहां तो प्रैक्टिस हो रहा है यानि आप पढ़े लिखे हो तभी तो प्रैक्टिस करा रहा हूं मैं अब जिसे ये कोशन है ये कोशन बहुत प्यारा कोशन है और इसको बहुत पेसेंस से करना होगा कहता है 4800 की रासी को ABC के बीच इस प्रकार विवाजित क्या एता है कि A के हिस्से और B और C के सर्यूक्त हिस्से का अनपाथ 35 है रेशियो चैप्टर का कोशन है और ऐसा कोशन आपको टाइम इंड वर्क में भी मिलता है वो आपको याद नहीं पर मिलता है A के यहां से कंडिशन में A के हिस्से B और C के सर्यूक्त हिस्से का 35 है देखो यह 35 नहीं यह 3 इस तू 5 है यह 3 बटा 5 है वो लिखना मिश्टेक कर दिया इसके 3 बटा 5 है तो A ऐसी और B और C के सर्यूक्त हिस्से का 3 बटा 5 है तीन बटा 5 है फिर आगे कहता है C को प्राप्त रासी A और B को मिला कर होने वाली कुल रासी का 5 बटा 7 है C को प्राप्त और A और B का 5 बटा 7 है लोजिक को समझना अब मेरे दोस इसमें क्या होता है कि इसका योग देखो 8 है इसका 12 है पर है तो यहाँ पर भी A, B, C यहाँ देखो A, B, C तो यह अलग कैसे हो गए यह तो 8 यह 12 सेम होने चाहिए तो इनका LC हम लेते है जो की 24 आ गया जो की 24 आ गया तो आठ में किसका गुणा करोगे 24 तीन का तो इसमें भी तीन का 12 में किसका करोगे 2 का तो इसमें भी 2 का यह लॉजिक याद रखना है अब हमसे कहरा A के हिस्से और B के हिस्से का अंतर A को जो मिलेगा वो 9 मिलेगा A B C का हिस्सा लिख देते हैं A को 9 मिलेगा C को 5 दूना 10 मिलेगा और मेरे दूस तीनो को 24 मिला है तो 19 यह गया तो इसको 5 मिलेगा 9, 5, 10 इनका योग 24 होता है और मेरे दूस यही 24 बराबर टोटल पैसा कित्ता दिया गया था 4800 के एक बराबर 200 के इन दोनों का अंतर पूछा गया चार बराबर चार में 200 का गुणा कर दोगे 800 आ जाएगा चार दूना 8 800 is the right answer of this one बहतरीन सुन्दर कोशन अक्षे मेरे बाई clear हुआ ठीक है तो यह एक बहतरीन और सुन्दर कोशन है जिसे आपको सीखना ही सीखना है कोई rocket science नहीं ratio chapter पड़ा होगा ए और बी और सी का सयूक्त हिस्सा तीन बटा पांच के रेशियो से यहां mistake था वह सही किया मेरे और फिर कह रहा है सी को प्राप्त ए और बी के हिस्से का पांच बटा साथ अब यहां दोनों में A B C का मान सेम होना चीए पांच तीन आठ पांच साथ बारा तो इसका LCM लोगे 24 तो 24 क्या आठ तरिका 24 तो सब में तीन तीन और बारा दूनी 24 तो सब में दो दो अब A की वैलू 9 हो जाएगी C की वैलू 10 हो जाएगी समझ गए और B आपके सामने उमीद है यह चीच हर एक मासूम को किलियर हुई होगी 22 के बाद 23 नमबर केरा समीकन इतने का हल ग्याद कीजिए इतने का हल ग्याद करो बड़ा सिम्पल है प्लस प्लस 9 तो माइनस माइनस हो जाएगा नवीन अंगडित RS अगरवाल में मैंने क्वाडिटी एक्वेशन अलग से पढ़ाया जरूर पढ़ो इन दोनों का गुणा 77 पर 11,7 ही 18 होता है यानि 11 यहाँ चिपकाओ दो 7 यहाँ स्टार्टिंग में जो यह 11 दिया गया उसी से भाग दे दोगे तो यह रूट्स आ गए माइनस 1, 7 बाई 11 तो राइट आंसर आप दिस वन माइनस 1, माइनस का 7 बाई 11 हो जाएगा कोशन नमबर 23 का सही आंसर आपके सामने 23 के बाद 24 नमबर यदि एक वस्तू का क्रैमूल 45 सो है और विक्रैमूल 35 सो है तो हानी प्रस्सत ग्याद करू सिंपल कोशन है 2 जिरो से 2 जिरो कट गए 5 से भाग दोगे 9 बार में 5 से भाग दोगे 7 बार में 9 की चीज 7 में तो अंतर 2 आया 2 बटा 9 गोड़े 100 यानी मेरे दोस 1 बटा 9 को 1 बटा 9 इंटू 100 को हम लोग 11.11 परसेंट बोलते हैं अब 2 बटा 9 को तो 22.22 परसेंटेज बोलेंगे इसका सही आंसर सी हो जाएगा 24 का सीन समझ गए है चली यहां कहता है निम लिखित का मान ग्याद करो तो पहले तो मेरे भाई यह पूरा ब्रैकेट है और यहां इंटू लगा हुआ है और यह इंटू यह आउप तो यहां कोई फर्ग नहीं पड़ेगा आप ऐसे कर लो और यह तीन गुड़े तीन हो जाएगा और यह दो बचेगा यानि 49 डिवीजन में 9 बटा 2 तो अब यह रिवर्स हो जाएगा 49 बटा 9 गुड़े 2 ऐसे अब जो जैसे कर जाए काट लो 13 और तीन 26 बटा 3 आंसर आएगा स्टिम्पल वे में हो गया 25 का आंसर 26 बटा 3 आएगा अब देखो यह जो हमने किया वो पूरा ब्रैकेट था इसलिए क्योंकि और भी इंटो पर पूरा ब्रैकेट लगा है अगर ब्रैकेट ना लगा होता तो इसका करने का तरीका कुछ और होता यह बात अच्छे से याद सारा खेल इसके ब्रैकेट पर डिपेंड किया मेरे भाई वना आंसर कुछ और होता यह भी इद्यान रखना यहां कहता है भाईया इसका मान बता दू तो देखो भाईया इन दोनों का अंतर कितना आएगा 20 और दोनों का योग कितना आएगा 90 नौ से ही भाग देना है यही एक्स कहलाएगा यानि यह समाज की लोग इसे दोसों के नाम से जानेगे भाई यह दस दोसों फड़ी कोश्च पंद्रा भुजा वाले वर्क का छेत्रपल तो पंद्रा का स्क्वैर दोसों पचीस होता है मुद्दा कंप्लीट सभी बोलो हां स हमें क्लियर हो गया यह सेट हर एक मासूम को क्लियर हुआ होगा